कर रहे हैं। एक पॉलिटिकल पार्टी है, हम एनजीओ नहीं है, हम एनजीओ नहीं है, हम चुनाव लड़ते हैं, हम चुनाव लड़ेंगे। ऐसा तो नहीं है कि जय शाह का जो है ब्याह हो रहा है और सबको जो है निमंत्रण बंटवा रहे हो अमित शाह, ऐसा तो नहीं है। तो वो कौन होते हैं भाई? एक बात जान लीजिए, मोहन भागवत जी पहले मोदी जी के सामने एक इलेक्ट्रिक पोल का उद्घाटन करके पहले दिखा दें, फिर समझेंगे हम। मैं आप सबका एआईसीसी की तरफ से और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ से हार्दिक स्वागत करता हूं, आपको धन्यवाद करता हूं कि आप लोग देश के अलग-अलग कोने से, खास करके दिल्ली से चल करके बहुत सारे मीडिया के साथी आए हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, प्रिंट मीडिया के, सबका बहुत स्वागत है। जैसा कि जयराम जी ने कहा कि हमारी भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हो चुकी है। कल मकर संक्रांति के मौके पे इसकी शुरुआत हुई और राहुल जी ने जो वॉर मेमोरियल है वहाँ पे शहीदों को श्रद्धांजलि देते हुए, श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए इस यात्रा को शुरू किया। और आज हमारा यात्रा का दूसरा दिन है और मणिपुर से हम लोग अब नागालैंड की तरफ बढ़ रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों के मन में तीन सवाल आ रहे हैं। पहला कि भारत जोड़ो यात्रा क्यों कर रहे हैं, दूसरा भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर से क्यों शुरू किया जा रहा है, और तीसरा कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा से हम क्या हासिल करना चाहते हैं। इस तीनों सवाल का हम अलग-अलग जवाब देंगे, लेकिन इस पूरी यात्रा के संबंध में हम एक बात आप सबसे कहना चाहते हैं। जब देश में बह रही हो अन्याय की आंधी, तो न्याय के लिए लड़ रहे हैं राहुल गांधी। ये इस यात्रा का मूल भाव है और इसी में सारी बात जो है वो निहित है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये यात्रा मणिपुर से इसलिए शुरू की गई है, आठ महीने हो गए हैं और मणिपुर में आप सबको ये अनुभव हुआ होगा, ये कांग्रेस पार्टी का दुष्प्रचार नहीं है, हकीकत है कि इम्फाल के ड्राइवर जो हैं वो आपको कानकोपी नहीं आ रहे हैं, कानकोपी के ड्राइवर जो हैं वो इम्फाल नहीं जा रहे हैं। ये कांग्रेस पार्टी नहीं बोल रही है। कांग्रेस पार्टी जब पार्लियामेंट में इस सवाल को उठा रही थी कि प्रधानमंत्री जी को मणिपुर पे जवाब देना चाहिए, देश के गृह मंत्री को इस मणिपुर के हालात पे जवाब देना चाहिए, तो आप देखिए कि किस तरीके से विपक्ष को बदनाम किया गया। तो राहुल जी उस वक्त आए और राहुल जी देश के प्रधानमंत्री नहीं थे, राहुल जी देश के प्रधानमंत्री भी वो उस हालत में सुरक्षा का तमाम हवाला देते हुए उनको रोकने का प्रयास किया गया। उन्होंने कहा कि जब देश के लोग मर रहे हैं, जब मणिपुर के लोग मर रहे हैं, तो हम उनके बीच में जाएंगे। इसीलिए कल भी उन्होंने कहा कि हम मणिपुर इसलिए आए हैं कि हम मणिपुर के अपने भाई और बहनों का आंसू पोंछना चाहते हैं। हम यहाँ पर जो हिंसा की स्थिति है, जो बंटवारा है, उसको समाप्त करके शांति स्थापित करना चाहते हैं। इसलिए भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत मणिपुर से की गई है। दूसरी बात कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि न्याय की जरूरत आज पड़ी है। नहीं, न्याय की जरूरत हमेशा से है।
इसीलिए न्याय की बात हमारे संविधान की प्रस्तावना में कही गई है। लेकिन जैसा हमने आपको कहा कि अन्याय की आंधी बह रही है, इसलिए अन्याय की आंधी बह रही है कि संस्थानों को कब्जा कर लिया गया है। अगर मीडिया में सवाल नहीं उठाए जाएंगे लोगों के ऊपर होने वाले अन्याय पर, अत्याचार पर, आप सोचिए मणिपुर में अत्याचार हो रहा है, अन्याय हो रहा है और प्रधानमंत्री जी एक बार मणिपुर का नाम लिए हैं, मणिपुर के मुख्यमंत्री को बर्थडे भी गया है। आप देखिए कि रोज जिस तरीके से इंस्टीट्यूशन आज की तारीख में न्याय डिलीवर करने में अक्षम होते जा रहे हैं, ऐसी परिस्थिति में न्याय की आवाज को बुलंद करना जरूरी है अन्याय के खिलाफ। और खास करके इस देश के भीतर जो आम आवाम है, विद्यार्थी हैं, नौजवान हैं, किसान हैं, महिलाएं हैं, मजदूर हैं, गरीब लोग हैं, जो भी साधारण व्यक्ति इस, इस समाज में, देश में रहने वाले हैं, उनके साथ किसी भी प्रकार का जो अन्याय होता है, चाहे वो सामाजिक हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो, उस अन्याय के खिलाफ न्याय के लिए जो है राहुल जी संघर्ष कर रहे हैं। और यही हम आप सबके माध्यम से देश के नौजवानों से अपील करना चाहते हैं कि आप आत्महत्या मत कीजिए। देश के किसानों से अपील करना चाहते हैं कि आप आत्महत्या मत कीजिए। एक साल में बारह हजार से ज्यादा किसान आत्महत्या कर रहे हों। सरकारी आंकड़ा बताता है कि एक घंटे से कम समय में, मतलब लगभग रोज 24 नौजवान हमारे देश में आत्महत्या कर रहे हैं, रोज 24। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर एक घंटा चलेगा तो इस दौरान जो है एक नौजवान आत्महत्या कर चुका होगा। तो हम इस देश के किसानों से, नौजवानों से, महिलाओं से, सबसे कह रहे हैं, राहुल जी कह रहे हैं कि डरिए मत, सहिए मत, अन्याय के खिलाफ संघर्ष कीजिए। और यह जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा है, इसमें आप भी न्याय योद्धा बन करके, मैं कहता हूं कि इस देश के आम आवाम को अपना स्वर्णिम इतिहास याद करने की जरूरत है। तेईस साल की उम्र में भगत सिंह अगर फांसी के फंदे पे झूल सकते हैं देश की आज़ादी के लिए और लोगों के हक के लिए, अधिकार के लिए, न्याय के लिए, तो हमको भी अपने संघर्ष के लिए, अपने न्याय के लिए संघर्ष करना पड़ेगा। जैसे स्वतंत्रता सेनानी होते थे, उसी तरीके से संविधान को बचाने के लिए संविधान सेनानियों की जरूरत है। आप न्याय योद्धा बन करके अन्याय के खिलाफ इस भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होइए। और यह जो न्याय यात्रा है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा, ये न्याय के लिए है, आम लोगों के लिए। स्वाभाविक रूप से कई सारे लोग यह प्रश्न पूछ रहे हैं कि इसका चुनाव से संबंध है कि नहीं है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इस देश की सबसे पुरानी पार्टी है, एक राजनीतिक पार्टी है। तो स्वाभाविक रूप से जब राजनीतिक पार्टी कोई कार्यक्रम करती है उसमें राजनीति होता है, लेकिन राजनीति का मतलब सिर्फ चुनाव नहीं होता है। उन्नीस से पहले भी इस देश में राजनीति हो रहा था, लेकिन चुनाव नहीं हो रहे थे। चुनाव अगर होते थे तो राजे राजवारों के चुनाव होते थे और उन्हीं को वोट देने का अधिकार होता था। इसीलिए हर चीज को सिर्फ चुनावी चश्मे से नहीं देखना है। यह जो राहुल जी की तपस्या है, यह तपस्या इसलिए है कि अन्याय जब देश में हो रहा हो और चुप्पी साध लिया हो लोगों ने, संस्थाएँ जब न्याय डिलीवर ना कर रही हो, उसमें वो न्याय की मुखर आवाज बनकर के संघर्ष कर रहे हैं। तो आप सबके माध्यम से देश के नौजवानों, किसानों, ताम, तमाम आम आवाम को यह आग्रह करते हैं कि आप भी न्याय योद्धा बन करके इस न्याय यात्रा में शामिल होइए। यह यात्रा आने वाले दिनों में विभिन्न राज्यों से गुजरते हुए मुंबई पहुँच रही है और मुंबई तक हम इस यात्रा को इसलिए लेकर के जा रहे हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना मुंबई में हुई थी। इस देश को आज़ादी दिलाया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने। इस देश के संविधान को, लोकतंत्र को, अन्याय के खिलाफ न्याय की स्थापना को कांग्रेस पार्टी लेकर के चलेगी। इसी उद्देश्य के साथ यह यात्रा चल रही है। आप सब भी बड़ी दूर से आए हैं, तमाम कनेक्टिविटी की इशूज को झेल करके आए हैं, तमाम तरह के प्रॉब्लम आपको हो रहे होंगे, लेकिन आप सब आए हैं, इस यात्रा में शामिल हुए हैं, इसलिए हम पार्टी की तरफ से आपको बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं, आपको धन्यवाद कहते हैं।
शुक्रिया कन्हैया जी। हाँ सवाल। हाँ जी, आपको चुप करा दिया।
कन्हैया जी, आपने कहा कि कि ब्रिटेन में जब हम अंग्रेजों के शासन में नहीं थे तो हम चुनाव राजनीति नहीं करते थे, लेकिन उन्नीस के बाद तो ये देश आज़ाद हो गया है और एक चुनी हुई सरकार देश चला रही है। ऐसे में चुनाव राजनीति को इससे क्यों अलग रख रहे हैं आप?
देखिए, चुनावी राजनीति से अलग इसलिए रख रहे हैं ना कि जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करती है ना, तो सिर्फ यही सवाल पूछा जाता है कि कितना सीट जीतेंगे, कितना वोट आएगा। सवाल सीट और वोट का नहीं है। जीते हुए हैं ना प्रधानमंत्री, तो दो बार जीते हैं ना, क्यों नहीं आ जाते हैं मणिपुर? सब कुछ है ना उनके पास, क्या नहीं है? साढ़े आठ हजार करोड़ का विमान है, पंद्रह करोड़ की कार है, दस लाख का सूट है, सब कुछ है ना उनके पास, एसपीजी कमांडो है, क्यों नहीं आते हैं मणिपुर? क्यों नहीं आ रहे हैं गृह मंत्री? पाँच राज्यों का चुनाव हुआ था, पाँच राज्य के चुनाव में एक चुनाव जो है वो नॉर्थ ईस्ट में भी हो रहा था, पूर्वोत्तर के राज्य में भी हो रहा था। आए थे प्रधानमंत्री, चुने हुए प्रधानमंत्री हैं ना, 303 सीट है ना। सिर्फ चुनाव पे हर चीज को सीमित कर देंगे तो फिर हमारे आँख के सामने जो अन्याय हो रहा है उसमें न्याय कौन ढूंढेगा, न्याय के लिए कौन लड़ेगा? हर चीज को अगर चुनाव पे ही सीमित कर देना है, राजनीति से हम इनकार नहीं कर रहे हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी है, हम एनजीओ नहीं है, हम एनजीओ नहीं है, हम चुनाव लड़ते हैं, हम चुनाव लड़ेंगे, लेकिन सिर्फ चुनावी नफा नुकसान से हर चीज को देखेंगे तो इस देश का बंटवारा होता रहेगा, जैसे बंटवारा हो गया है मणिपुर का। सिर्फ वोट के गणित से नहीं आ रहे हैं ना, सुरक्षा के सवाल से तो नहीं है। हम लोग जब आ सकते हैं तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं आ सकते हैं? मतलब वो सुरक्षा के सवाल से नहीं आ रहे हैं, वोट के गणित से नहीं आ रहे हैं। इसीलिए हम कह रहे हैं कि सिर्फ चुनाव का मसला नहीं है, लोगों के अन्याय के खिलाफ न्याय को स्थापित करने की बात है।
चुनाव की बात कन्हैया जी इसलिए बार बार की जा रही है क्योंकि सत्ता में आएँगे तभी न्याय का हक जनता को दे पाएँगे आप।
नहीं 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 गा, गांधी गांधी जी की जो है शहादत 48 में हो गई, चुनाव इस देश में बावन में हुआ था ना सर, तो गांधी जी तो चुनाव नहीं लड़े थे, तो हम ये कह सकते हैं कि गांधी जो है इस देश में न्याय के लिए नहीं लड़े। इस देश में हजारों साल से लोगों को मंदिर प्रवेश नहीं करने दिया जाता था, गांधी जी चुनाव लड़के लोगों को मंदिर प्रवेश नहीं कराए थे। छुआछूत के खिलाफ, वर्ण व्यवस्था के खिलाफ, इस देश के जो आम लोग हैं उनके हक और अधिकार के लिए गांधी जी लड़ रहे थे, सिर्फ चुनाव के लिए नहीं लड़ रहे थे। मैं कह रहा हूं कि चुनाव हम लड़ेंगे और पूरी मजबूती से लड़ेंगे, देश का सबसे मजबूत विपक्ष पार्टी होने का अपना रोल निभाएंगे, हम उससे भाग नहीं रहे हैं। लेकिन किसी भी संघर्ष को, न्याय को, किसी भी जो है लोगों के अधिकार को सिर्फ और सिर्फ चुनाव से सीमित कर देने से उसका आधार छोटा हो जाता है, उसका जो है क्षेत्र छोटा हो जाता है, उसमें शामिल होने वाले लोगों की मानसिकता संकीर्ण हो जा, हो जाती है। मैं कहता हूं कि जो भाजपा के समर्थक हैं, जो भाजपा के वोटर हैं, क्या उनको न्याय की जरूरत नहीं है? हम इस देश के 140 करोड़ लोगों के लिए के न्याय के लिए लड़ रहे हैं। महंगाई से कौन प्रताड़ित नहीं है? मह-, महंगाई का जो अन्याय है उससे कौन प्रताड़ित नहीं है? तो हम सबके लिए लड़ रहे हैं, इसलिए हम ये बात कह रहे हैं।
कन्हैया भाई कन्हैया भाई कन्हैया भाई कन्हैया भाई आपने कहा सर सर सर
जैनेन्द्र के दो सवाल। नहीं ये हाँ हाँ जी पूछे। हाँ मोहित।
कन्हैया, मेरा सवाल आपसे ये है कि
एक, एक, हाँ।
मोहित आ रहा हूँ।
राहुल राहुल गांधी ने मणिपुर संवेदनशील इलाका है, यहाँ पे हिंसा हुई है पहले, कुकी से भी, कुकी समुदाय से भी राहुल गांधी की मुलाकात हुई, मैतई के लोगों से भी मुलाकात हुई, दोनों समुदायों से क्या बातचीत उनकी हुई है, क्या आश्वासन उनको उन्होंने दिया है और उन्होंने क्या अपने मेमोरेंडम उनको सौंपे हैं?
नागा
देखिए, राहुल जी ने पिछली बार जो यात्रा की थी तो उसका उद्देश्य यही था कि हम आम लोगों के बीच जाएंगे ताकि आम लोगों हम, लोग हमसे बहुत आसानी से मिल सकें। इस बार भी जब वो यात्रा कर रहे हैं तो इसी उद्देश्य को लेकर के चल रहे हैं कि सब लोग उनसे मिल सकें। यहाँ पर वो, अ, मैतेई समुदाय के लोगों से मिले, नागा समुदाय के लोगों से मिले, गोरखा समुदाय के लोगों से मिले, नागा समुदाय के लोगों से मिले और उन लोगों से भी मिले जो भारत के दूसरे इलाकों से आकर के यहाँ काम करते हैं, धंधा करते हैं, नौकरी करते हैं, दुकान चलाते हैं, सबसे मिल रहे हैं। विद्यार्थियों से मिले, महिलाओं से मिले। उन्होंने एक बात समझी है और अपनी बात वो खुद बताएंगे जब आप लोग से बात करेंगे कि सारे लोग शांति चाहते हैं। आप किसी से भी बात करके देख लीजिए, पोस्टर चाहे किसी भी समुदाय के द्वारा लगाया गया हो, सब कह रहे हैं we want peace. सबसे उनकी पहली मांग ये है कि शांति स्थापित हो, उससे तमाम लोगों का जीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो रहा है, प्रभावित हो रहा है।
कन्हैया भाई आप, आपने कहा देश में अस्थिरता है, खास करके मणिपुर की जिक्र आपने की कि दो भाग में बटा हुआ है।
हाँ जी एक मिनट आ रहा हूँ।
जेपी नड्डा ने कहा कि देश में स्थिरता और देश को आगे ले जाने के लिए आज से एक बार फिर मोदी सरकार देश भर में दीवार लेखन कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। वो स्थिरता मानते हैं मोदी के आने से, आप कह रहे हैं उनके होने से अस्थिरता है भारत में।
देखिए, वो जो दावे कर रहे हैं वो दावे में सच्चाई कम, प्रचार ज्यादा है। सच्चाई आप सब लोग यहाँ आए हैं तो ये सच्चाई आप लोगों ने देखा है। अब दिखाएँगे नहीं दिखाएँगे वो एक अलग बात है। देखा आप सब लोगों ने है कि किस तरीके से एक राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया गया है और सरकार, सरकार जो बैठी हुई है उसके जो मंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, वो सब जगह नहीं जा सकते हैं और दिल्ली से तो लोग आ ही नहीं रहे हैं। तो स्थिरता का जो उनका दावा है वो, वो सिर्फ प्रचार है। दूसरी बात यह है कि हम सिर्फ एक तरह के अन्याय की बात नहीं कह रहे हैं, हम कह रहे हैं सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तीनों प्रकार के जो अन्याय चल रहे हैं। मैंने आपके सामने नौजवानों की आत्महत्या का आंकड़ा दिया। आप देखिए कि किस तरीके से देश में नौकरियाँ समाप्त की जा रही है, किस तरीके से 45 साल में देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। तो जो रोजगार का सवाल है, महँगाई का सवाल है, जो किसानों के आत्महत्या का सवाल है, महिलाओं के ऊपर होने होने वाले अत्याचार का सवाल है, जिस तरीके से सरकारी संस्थान को समाप्त किया जा रहा है या अपने दोस्तों के हाथ होने पौने दामों में बेचा जा रहा है, जिस तरीके से एक तरफ दावा करते हैं कि हमारी इकॉनमी साढ़े तीन ट्रिलियन की हो गई है, इसका जो बेकारी है, उसका जो अत्याचार है, उसका जो अन्याय है, उस अन्याय के खिलाफ हम न्याय की स्थापना चाहते हैं।
हाँ जी, एक मिनट।
मेरा सवाल सर आपसे
नहीं नहीं, कन्हैया से अलग से मैनेज करो, कन्हैया से, कन्हैया से।
मेरा हाँ हाँ मैं, मैं संदीप बोल रहा हूँ वर्तमान न्यूज़पेपर से। कन्हैया जी, आप राहुल जी के साथ चल रहे हैं भारत जोड़ो न्याय यात्रा पे, इम्फाल, खोंगजोम और होके फिर आप सेनापति तक आ गए। तो राहुल जी जो लोगों से मिले हैं, तो बस के, बस में चलते हुए आप लोगों के साथ उसका अनुभव को शेयर किया कि उन्होंने कैसे न्याय का शांति का न्याय दिलवाएँगे।
देखिए, ये जो यात्रा चल रही है भारत जोड़ो न्याय यात्रा, यह जो पिछली भारत जोड़ो यात्रा है उसके ही भाव और विचार को आगे लेकर के चल रही है। उस वक्त उन्होंने एक बात कही थी कि हम नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलना चाहते हैं। तो वो जो बस है, वो बस जो, जो ज्योग्राफिकल कंस्ट्रेन है, जो लंबाई है और आने वाले दिनों में जो राजनीतिक गतिविधि देश में रहने वाली है, तमाम चीज़ों को ध्यान में रख करके पार्टी ने तय किया कि हम हाइब्रिड यात्रा करेंगे। पैदल भी उतर के चलते हैं, बस से भी चलते हैं। तो बस को जो है एक मोहब्बत की दुकान की शक्ल दी गई है। तो बस के भीतर भी लोगों से मिलते हैं, बाहर जो लोग सड़कों के किनारे खड़े होते हैं उनसे भी बात करते हैं। और हम आपके माध्यम से ये बात भी साझा करना चाहते हैं लोगों को कि आने वाले दिनों में आपके गाँव से, गली से सड़क से, बाजार से, शहर से जब यात्रा गुजरे तो एक बात का ख्याल रखिएगा कि आपको बाईं तरफ खड़ा होना है, क्योंकि वो बाईं तरफ रहते हैं और हमारे देश में बाईं तरफ चलना होता है। तो अब बाईं तरफ जो है आपको खड़ा रहना है और बाईं तरफ वो बैठते हैं, लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं, उनके आग्रह पे जो है वो उतरते भी हैं।
आप भी उनके बाएं तरफ
और जो जो है जो है संस्कृत में एक बात कही भी जाती है, सदा भवानी दाहिनी सन्मुख रहे गणेश। <laughs> तो लोग जो हैं बाईं तरफ रहते हैं, हमारे देश में बाईं तरफ हैं, वो चलेंगे तो उनसे आग्रह है कि वो रहें, वो मिलते हैं और बस वो जो मोहब्बत की दुकान है उसमें बुला करके बिठा करके बात भी करते हैं, विद्यार्थियों से मिलते हैं, नौजवानों से मिलते हैं। आज ही रास्ते में जो है ट्रक ड्राइवरों से मिले हैं, तो वो आम लोगों से मिलना चाहते हैं और उनका जो भी दुख दर्द है वो उनकी भाषा में सुनते हैं और उनको आश्वासन देते हैं कि सरकार तो हम नहीं हैं, लेकिन आपके हक के लिए, आपके न्याय के लिए लड़ेंगे जरूर।
जी हाँ एक मिनट सुनो एक मिनट।
सर एक सवाल सर एक सवाल क्योंकि आप न्याय की बात कर रहे हैं तो आप न्याय की न्याय के लिए लड़ रहे हैं।
न्याय के लिए लड़ रहे हैं, सिर्फ बात नहीं कर रहे हैं।
सर कांग्रेस पार्टी की तरफ़ से एक और डिमांड रखी गई थी जो कॉन्सिक्रेशन सेरेमनी हो रही है अयोध्या में। आपने बोला था प्रेसिडेंट को करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को नहीं करना चाहिए। अब उस पर जो शंकराचार्य हैं सदानंद सरस्वती उन्होंने बोला है कि प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं तो भी कोई गलत बात नहीं है क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मूवमेंट है हमारे देश के लिए। इस पे आप क्या कहेंगे?
इस पे तो हमारे जो है वरिष्ठ नेता और साथी जयराम जी ने जवाब आप लोगों को दे दिया है। मैं सिर्फ आप इस आप पर आपको इस पर एक ही बात कहना चाहता हूँ, कांग्रेस पार्टी किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं है, किसी भी धार्मिक आयोजन के खिलाफ नहीं है, किसी भी धार्मिक भक्ति भाव भावना के खिलाफ नहीं है। कांग्रेस पार्टी सर्वधर्म समभाव में विश्वास रखती है और आज से नहीं, यही बात गांधी जी कहते आए, रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, सबको सन्मति दे भगवान। सबको, मोदी जी वाला नहीं, सबका साथ सिर्फ कहने के लिए, सबको सन्मति दे भगवान। तो कांग्रेस पार्टी किसी भी धार्मिक आयोजन का विरोध नहीं करती है। जहां तक निमंत्रण की बात है, भाई हम लोग तो गाना सुनते थे ना, चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया है। भगवान जब आप बुलाते हैं आपको, भगवान जब आपको जो है ऐसी परिस्थिति पैदा करके देते हैं जीवन में, तो आप जाते हैं ईश्वर से मिलने के लिए। किसी निमंत्रण, किसी का शादी है क्या? ऐसा तो नहीं है कि जय शाह का जो है ब्याह हो रहा है और सबको जो है निमंत्रण बंटवा रहे हो अमित शाह, ऐसा तो नहीं है। तो वो कौन होते हैं भाई? वो तो भगवान के पास हम भक्त हैं। और एक बात और बताइए, मैं तो वहां से आता हूं, मेरी दादी कहती थी मन चंगा तो कठौती में गंगा। एक बूंद जो है गंगा जल, पानी को गंगा जल मान करके और आप पवित्रता का मंत्र पढ़ के वही गंगा हो जाती थी और आप शुद्ध हो जाते थे। तो कहती, मेरी दादी तो कहती थी मन मंदिर में ईश्वर का निवास होता है। ईश्वर आपके व्यक्तिगत आस्था का चीज है, प्रदर्शन का विषय नहीं है। लेकिन वो कर रहे हैं, उसके पीछे सबको मालूम है, सब जानते हैं, आप सब जानते हैं, पूरा देश जानता है। किसी साधारण व्यक्ति से पूछ लीजिए, वो आपको बता देगा कि आनन फानन में ये इसलिए हो रहा है कि चुनाव है। ठीक बात है। तो वो एक 22 तारीख के राजनीतिक कार्यक्रम में पार्टी ने आग्रहपूर्वक मना किया है कि राजनीतिक कार्यक्रम में नहीं जा रहे हैं।
मंदिर जाएँगे, क्यों नहीं जाएँगे? जा रहे हैं। इस यात्रा के दौरान ही आप देखिएगा कि हम हजारों सैकड़ों मंदिरों में जाएँगे, मंदिरों में जाएँगे, गुरुद्वारों में जाएँगे, मस्जिदों में जाएँगे, चर्चों में जाएँगे, क्यों नहीं जाएँगे? कांग्रेस पार्टी जो है कोई एथीस्ट पार्टी नहीं है कि जो है मंदिर का विरोध करेगी या किसी भी धार्मिक अनुष्ठान का विरोध करेगी। कांग्रेस पार्टी जो है सब धर्म की पार्टी है और सब धर्म के नेता थे। कांग्रेस पार्टी के पहले कैबिनेट आप देख लीजिए नेहरू जी का, उसमें श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे, अंबेडकर जी भी थे और मौलाना अबुल कलाम आजाद भी थे, जॉन मथाई भी थे।
जॉन मथाई भी
कांग्रेस पार्टी ने किसी भी धर्म को अलग नहीं किया।
सी एच भाभा भी
इसीलिए मैं आपको बता देता हूं, सिर्फ कांग्रेस पार्टी भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर सकती है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी सबकी पार्टी है, कोई दूसरी पार्टी नहीं कर सकती है। हम इम्फाल से यात्रा शुरू किए हैं और यहाँ जो है, अ, सेनापति तक आ गए हैं। हम आ गए हैं और कोई कंकड़ भी हमारे ऊपर नहीं फेंका है, क्योंकि ये कांग्रेस पार्टी है। दूसरी पार्टी जो है एक पहचान के आधार पे, एक क्षेत्र के आधार पे सिमटी रहती है। कांग्रेस पार्टी की विचारधारा सार्वभौमिक है, सबको साथ लेकर चलने वाली है, सर्वधर्म समभाव वाली है। तो सिर्फ 22 तारीख के निमंत्रण पे सारा बहस केंद्रित मत कीजिए, वो एक राजनीतिक कार्यक्रम है।
हाँ सुबोध।
अच्छा, Kanhaiya ji, you were part of the recent election campaign. Do you think had Congress done well in the four state elections, this yatra would have got more traction, it would have had more appeal with people?
That, that I already answered कि both of the yatra, whether it is Bharat Jodo Yatra or the Bharat Jodo Nyay Yatra, its purpose just not electoral. There is a, there is a, there is a like demands of the people, there is a pain of people, there is problem amongst the people. We want to resolve those things and we have clear cut understanding about yatra. Yes, doing by the political party, but not just for the electoral gain and or the electoral impact.
Sir, सर आप लोग भारत जो आप जयराम जी या राहुल गांधी बार बार भारत जोड़ो की बात कर रहे हैं, भारत में न्याय दिलाने की बात कर रहे हैं, लेकिन उसी बीच में बार बार मोहन भागवत के बयान आते हैं।
और हाँ
आज उनका ताज़ा बयान आया है कि जो अयोध्या में ढाया गया वो गुलामी का प्रतीक ढाया गया।
अच्छा, तो मोहन, मोहन भागवत जी को बोलने का अब है, मतलब बोल पा रहे हैं आजकल।
ऐसे आप लोग भारत जोड़ो यात्रा उन्होंने बयान दिया।
अच्छा, एक बात जान लीजिए, मोहन भागवत जी पहले मोदी जी के सामने एक इलेक्ट्रिक पोल का उद्घाटन करके पहले दिखा दें, फिर समझेंगे हम। जिस आदमी का मतलब अपनी पार्टी में जो लोग संघर्ष कर रहे हो, एक कह रहे हैं बिजली का खंभा का उद्घाटन करके हमको दिखा दें मोहन भागवत। अब बुजुर्ग आदमी है, आरएसएस के जो है तथाकथित प्रमुख हैं, सब कुछ अब मोदी जी के हाथ में है। हो सकता है मोदी जी आजकल कहे होंगे कि यही बोलिए, तो बेचारे बोल रहे हैं, उनसे हमको बड़ी सिंपैथी है, क्यों उनके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग।
और कुछ सवाल?
माइक ले लो।